नमस्कार, मैं हूं Sanmay Prakash और आपका स्वागत है Sarkari Job News में। कई महत्वपूर्ण टॉपिक्स है जो देख रहे हैं आप, और भी कई टॉपिक है। शुरू करते हैं बिना देर के। और पहला क्वेश्चन, महत्वपूर्ण क्वेश्चन ये, रायसीना डायलॉग क्या है जिसके नौवें संस्करण का उद्घाटन प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने किया फरवरी 2024 में। आंसर का इसका क्या, भू राजनीति और भू अर्थशास्त्र पर वार्षिक सम्मेलन है, यानी जियो पॉलिटिक्स और जियो इकोनॉमिक उन सब पर वार्षिक सम्मेलन है और भारत सरकार के द्वारा ये आयोजित किया जाता है। एक थिंक टैंक है उसके सहयोग से, उसका नाम है ऑब्जर्वर रिसर्च फाउंडेशन। ठीक है, तो ये आयोजित किया गया है और विदेश मंत्रालय जो है वो मुख्य तौर पर भूमिका निभाता है और एक थिंक टैंक है ऑब्जर्वर रिसर्च फाउंडेशन। ओके, इसमें क्या होता है कि दुनिया भर के राजनीतिक, व्यावसायिक, मीडिया, नागरिक समाज के जो लोग हैं वो सब इसमें पार्टिसिपेट करते हैं। दिल्ली में आयोजित किया जाता है हर साल। ओके, इसके बारे में कुछ और बातें कर लें, फिर और डिटेल बात करेंगे इस बार क्या हुआ है। तो इसका जो पहला संस्करण है वो आयोजित किया गया था 2016 में और 2024 में कौन सा संस्करण है तो नौवां संस्करण है, नाइन्थ एडिशन है। और ये उद्घाटन हुआ है 21 फरवरी को, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने किया। 21 से 23 फरवरी तक ये आयोजित किया गया, 3 दिवसीय। ओके, और इस बार की थीम क्या है? इस बार की थीम है चतुरंगा संघर्ष प्रतियोगिता सहयोग निर्माण। ये है थीम, चतुरंगा संघर्ष प्रतियोगिता सहयोग और निर्माण। ठीक है, तो ये है इस बार का, इस बार की थीम थी ये। अच्छा, नाम क्यों है रायसीना डायलॉग क्यों है? रायसीना जो है ना वो एक पहाड़ी का नाम है जिस पर राष्ट्रपति भवन और ये ब्लॉक्स है, नॉर्थ ब्लॉक और साउथ ब्लॉक है, तो इस वजह से इसका नाम रायसीना डायलॉग रखा गया है, क्योंकि भारत का जो सत्ता का जो केंद्र है वो है रायसीना हिल, वहीं पर राष्ट्रपति रहते हैं, तमाम मंत्रालय इंपॉर्टेंट वहीं पर हैं। ओके, नाम क्यों है ये रायसीना उस जगह का? देखिए, जब अंग्रेजों ने राजधानी बसाई थी दिल्ली में, पहले तो राजधानी अंग्रेजों के समय में शुरुआती दौर में कोलकाता थी, बाद में दिल्ली लाया गया था। तो यहाँ एक पहाड़ी थी और उस पहाड़ी पर ज़्यादातर लोग रायसीना से संबंधित रहते थे। वो अपना उपनाम रायसीना उन्होंने रखा हुआ था और उसी नाम पर इस जगह का नाम, इस हिल का नाम, यानी छोटी सी पहाड़ी है उसका नाम रायसीना हिल रखा गया था और वहीं पर ये राष्ट्रपति भवन वगैरह है। ठीक है, तो एक इम्पॉर्टेंट ये भारत की ओर से अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर ये डिस्कशन किया जाता है। दुनिया भर में बड़े-बड़े डिस्कशन के फोरम है उनमें से एक ये रायसीना डायलॉग भी है, महत्वपूर्ण बात है। ओके, रायसीना डायलॉग। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, इससे रिलेटेड क्वेश्चन लेंगे। रायसीना डायलॉग सम्मेलन 2024 के मुख्य अतिथि के तौर पर किसने पार्टिसिपेट किया? चीफ गेस्ट कौन थे? आंसर होगा ग्रीस के प्राइम मिनिस्टर। क्या नाम है उनका? किरियाकोस मित्सोताकिस, ठीक है, किरियाकोस मित्सोताकिस। तो ये रहा फोटोग्राफ इनका, देख रहे हैं आप, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी हैं और ये ग्रीस के यानी यूनान के, पहले यूनान कहा जाता था इसको, ग्रीस को यूनान भी कहा जाता था, हम लोग हिंदी में बोलते हैं। तो ये वहाँ के प्राइम मिनिस्टर हैं। तो इन्होंने पार्टिसिपेट किया यहाँ पर। एक बार ग्रीस के बारे में जान ले, फिर और बात करते हैं आगे। मैप के ज़रिए समझते हैं। ये रहा अपना प्यारा भारत और चलते हैं यूरोप की ओर। यूरोप में ही ये ग्रीस है। ग्रीस यहाँ पर देख रहे हैं आप। इसकी राजधानी है एथेंस, मुद्रा है यूरो, यूरोपीय यूनियन का हिस्सा है। राष्ट्रपति हैं यहाँ के केतरिन सकेला रोपोलू और प्राइम मिनिस्टर जो कि चीफ गेस्ट थे अभी रायसीना डायलॉग के, किरियाकोस मित्सोताकिस। इसके पड़ोसी देशों की बात करेंगे तो इधर है अल्बानिया, ठीक है, ये है नॉर्थ मैसेडोनिया, ये बुल्गारिया है और ये है तुर्की, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक। और ये वाला जो हिस्सा है वो मेडिटेरियन सी है, यानी भूमध्य सागर है ये। ओके, तो वहीं के उस जो प्राइम मिनिस्टर हैं उन्होंने यहाँ पर पार्टिसिपेट किया है, हिस्सा लिया, चीफ गेस्ट बने इस बार रायसीना डायलॉग में। ओके, और इसमें दुनिया भर को लेकर चर्चाएं वगैरह हुई है। ओके, अच्छा, ग्रीस की बात कर रहे हैं, बात कर लूँ यहाँ बताऊँ, इससे पहले मैंने बताया था आपको कि वहाँ की संसद ने 15 फरवरी को समलैंगिक नागरिक विवाह की अनुमति दी है और समलैंगिक जोड़ों को समान माता पिता का अधिकार देने वाले विधेयक को भी मंजूरी दी है वहाँ पर। ओके, तो ये रायसीना डायलॉग है, इंपॉर्टेंट बात है, बातें बहुत सारी हुई हैं, लेकिन आपके एग्जामिनेशन के लिए जो इंपॉर्टेंट बात थी वो मैंने दो क्वेश्चन में कवर कर दिया है। ओके, चलिए अब आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं। क्वेश्चन होगा, अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस कब मनाया जाता है? आंसर का 21 फरवरी को, 21 फरवरी को ये आयोजित किया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा यानी मदर लैंग्वेज डे की बात कर रहे हैं। ये जो दिवस है उसको मनाने का पहला विचार बांग्लादेश की ओर से आया था और फिर 1999 में यूनेस्को की आम सभा ने इसको मंजूरी दे दी थी, यूनेस्को द्वारा ये घोषित है। ओके, और दुनिया भर में जो मातृभाषाएं हैं वो बहुत सारी ख़त्म हो रही हैं। वेबसाइट है डाउन टू अर्थ और वो एक एनजीओ भी है, बहुत प्रख्यात है डाउन टू अर्थ, उसकी मैगजीन्स भी आती हैं। तो उसने ये लिखा है कि दुनिया भर में भाषाओं पर नज़र रखने वाले जो गैर सरकारी संगठन है उसका नाम है एथनोलॉग। उसके अनुसार दुनिया भर में बोले जाने वाली जो भाषाएं हैं वो लगभग लगभग सात हज़ार एक सौ उनचालीस है, seven thousand one hundred thirty nine है। और उनमें से 42% जो भाषाएं हैं वो संकटग्रस्त हैं, यानी भाषाएं विलुप्ति के अलग अलग चरण में हैं। और यहाँ मैं ये ग्राफिक्स दिखा देना चाहता हूँ, ये डाउन टू अर्थ की वेबसाइट से ही मैंने लिया है। ये बात यह है कि दुनिया की आधी आबादी मात्र 24 भाषाएं बोलती हैं। इसमें से मुख्य रूप से जो है वो देख रहे हैं सबसे ज़्यादा चीनी यानी मंदारिनी, स्पेनिश, अंग्रेजी, हिंदी, पुर्तगाली, बंगाली यानी बांग्ला कहिए, रशियन, जापानीज़, जर्मन, ठीक है, इसके अलावा मराठी, तेलुगु, तमिल, फ्रेंच, वियतनामी, उर्दू, कोरियन, ये सब हैं। तुर्किश, मिस्री, अरबी, फारसी, ये तो लगभग लगभग आधे हैं। और बाकी जो है ना वो बाकी दुनिया इसके अलावा मतलब सात हज़ार के आसपास भाषाएं बोलती हैं, आधी के आधी। और वहाँ जो है ना वो लैंग्वेज अब वहाँ बहुत सारी वो विलुप्ति के कगार पर है। तो ये महत्वपूर्ण बात है जो डेटा मैं आपको बता रहा हूँ एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से जब लिखना हो इससे संबंधित अगर भाषाओं पर, तो आप ये सारे डेटा दे सकते हैं। तो ये मैं एक और बात क्लियर कर देना चाहता हूँ। ये तो आपने देखा कि 42 जो भाषाएं वो आधी दुनिया बोलती है, आधा दुनिया की आबादी आधी है वो बोलती है, बाकी सात हज़ार लैंग्वेज ये बोलते हैं, ठीक है। और दुनिया के 0.1% जो आबादी है वो साढ़े तीन हज़ार भाषाएं बोलती है। ये कुछ डेटा है इंपॉर्टेंट, ओके। और 95% जो आबादी महज 400 भाषाएं बोलती हैं। तो यहाँ जो अंतर है वो आप पूरी तरह से समझ रहे होंगे। और भाषाएं विलुप्त हो रही हैं, बहुत सारी भाषाएं अलग अलग वजहों से विलुप्त हो रही हैं, प्रवास के कारण, दूसरी जगह जाने के कारण, या माता पिता से वो जो भाषा है वो ट्रांसफॉर्म नहीं हो पा रही है कई बार, ओके। तो इन सब को वजहों से भी भाषाएं अब मर रही हैं, ख़त्म हो रही हैं। अगला क्वेश्चन महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, अफ्रीकी संघ का सैंतीसवां शिखर सम्मेलन किस देश की राजधानी में फरवरी 2024 में हुआ, जहां इसका मुख्यालय भी है? तो मुख्यालय कहाँ है? आंसर का इसका इथियोपिया की राजधानी अदीस अबाबा। क्या है? इथियोपिया की राजधानी अदीस अबाबा। तो ये सैंतीसवां शिखर सम्मेलन था अफ्रीकी संघ का, अफ्रीकी यूनियन का समिट था। 17 और 18 फरवरी को ये आयोजित किया गया है अदीस अबाबा में, यानी इथियोपिया में। वहीं पर अफ्रीकी संघ का मुख्यालय है। और इस बार की थीम थी 21वीं सदी के लिए शिक्षित और कौशल अफ्रीका। क्या थी थीम इस बार की? 21वीं सदी के लिए शिक्षित और कौशल अफ्रीका। एक बार इथियोपिया भी देख लेते हैं, मैप के जरिए समझ लेते हैं आपके एग्जामिनेशन पे पॉइंट ऑफ व्यू से। तो ये तो रहा अपना प्यारा भारत और ये अफ्रीका देख रहे हैं आप, और यहाँ पर है इथियोपिया। इसकी राजधानी अदीस अबाबा है जहाँ पर ये आयोजन हुआ और अफ्रीकी संघ का मुख्यालय भी है। इसके पड़ोसी देशों की बात करेंगे तो यहाँ देखिए आप, ये है सूडान, ये साउथ सूडान हो गया, इधर वाला जो है वो केन्या हो गया, ये सोमालिया है यहाँ से यहाँ तक, ये जिबूती है, छोटा सा है लेकिन बहुत ही स्ट्रेटजिक ये लोकेशन है, और ये इरिट्रिया है।
ठीक है, रिट्रिया या इरिट्रिया के लिए। तो ये है, आप देख रहे हैं इथियोपिया के बारे में। ये लैंड लॉक्ड कंट्री है, यानी इस देश की जो पूरी सीमा है वो अलग अलग देश के भूभाग से ही जुड़ी हुई है। इसको अगर समुद्र में जाना है तो इसे किसी न किसी देश से होकर ही जाना होगा। ठीक है, अब बात कर लेते हैं अफ्रीकी संघ के बारे में। अफ्रीका, ये पूरा देख रहे हैं मैप अफ्रीका का है और उसमें जो गाढ़ा हरा कलर है वो इसके तमाम मेंबर हैं। ये भी मेंबर हैं हल्के कलर वाले, लेकिन ये सब इन सबको सस्पेंड किया जा चुका है। इसमें टोटल जो मेंबर कंट्री है वो 55 है। ठीक है, 55 देशों से बना है। कुछ सस्पेंड कर दिया गया है क्योंकि वहाँ का लोकतंत्र जो है ना वो वहाँ की सेना के कब्जे में चला गया। वहाँ की सेना ने तख्ता पलट किया हुआ है इन सब कुछ देशों में। ओके, इस संगठन के बारे में बात करें तो 2002 से पहले ये अफ्रीकी एकता संगठन के रूप में काम कर रहा था। अफ्रीकी एकता जो संगठन है उसकी स्थापना वैसे 1963 में हुई थी और अफ्रीका के अलग अलग जो देश थे उन सब के द्वारा किया गया था। और फिर इसने लागोस प्लान ऑफ एक्शन एक लागू किया 1980 में। वो सुझाव दिया कि अफ्रीका को जो आपस में अफ्रीकी देश हैं वो अपने व्यापार को बढ़ाने के लिए उनको पश्चिम पर निर्भरता कम करनी चाहिए, पश्चिमी देशों पर। फिर 2002 में अफ्रीकी एकता संगठन जो ने उसने जगह ले ली अफ्रीकी संघ की, और उसका उद्देश्य यही था कि अफ्रीका का जो आर्थिक एकीकरण है वो तेजी से किया जाए। ओके, और महत्वपूर्ण बात 2023 में यानी पिछले साल अफ्रीकी संघ जी ट्वेंटी का इक्कीसवां सदस्य भी बना था। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये भी। उससे पहले आपको इन्फॉर्म कर दूं कि इसका पीडीएफ अवेलेबल है हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में। Sarkari Job News का जो ऐप है वहाँ पर आपको मिल जाएगा और वहाँ मेंबरशिप प्लान भी है आपके एग्जामिनेशन के लिए, चाहे I S P C S examination दे रहे हो, चाहे कोई भी एग्जामिनेशन दे रहे हो, SSC का ही, राज्यों का भी, उन सब के लिए मेंबरशिप प्लान है दो तरीके का। एक है बेसिक मेंबरशिप प्लान और दूसरा है I S P C S membership plan. तो बेसिक प्लान में SSC लेवल के और राज्यों के लेवल के तमाम एग्जामिनेशन है, और I S P C S जो मेंबरशिप है उसमें UPSC, स्टेट पीसीएस तमाम राज्यों के उन सब के लिए कंटेंट है। ओके, तो देखिए थोड़ी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अभी छूट चल रही है ज़बरदस्त, मात्र डेढ़ सौ रुपये में मेंबरशिप मिल रहा है। देखिएगा जरूर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, और इसके ज़रिए आपकी current affairs की तैयारी हो जाती है। पिछले दो साल के current affairs के पीडीएफ मिल जाते हैं, अ, अगले छः महीने तक आपको अपडेट भी मिलता है, पीडीएफ, वीडियो, टेस्ट और मॉक टेस्ट, मतलब मॉक टेस्ट सीरीज भी मिल जाते हैं तमाम एग्जामिनेशन के भी। तो आपके लिए महत्वपूर्ण होगा क्योंकि एग्जामिनेशन में current affairs बहुत ज़रूरी है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन, जी ट्वेंटी की मंत्री स्तरीय बैठक किसकी अध्यक्षता में फरवरी 2024 में आयोजित हुई है? आंसर होगा इसका ब्राजील। ब्राजील की अध्यक्षता में हुआ है, ब्राजील में आयोजित किया गया है। एक बार ब्राजील चलते हैं, फिर जी ट्वेंटी के बारे में और बात करेंगे। ये रहा प्यारा भारत, और ब्राजील कहाँ पर है? तो दक्षिणी अमेरिका महादेश में है। अब दक्षिणी अमेरिका की ओर चलते हैं। ये रहा दक्षिणी अमेरिका और यहाँ ये रेड कलर में देख रहे हैं वो है ब्राजील। इसकी राजधानी क्या है? ब्राजीलिया। क्या है? ब्राजीलिया। राष्ट्रपति हैं Lula da Silva. Lula da Silva. Currency है ब्राजीलियन रियाल। क्लियर होगी बात। और ये रहे वहाँ के राष्ट्रपति, ठीक है। तो इस वक्त ब्राजील जो है ना वो जी ट्वेंटी का अध्यक्ष है। उससे पहले भारत अध्यक्ष था। पिछले साल 2023 में इंडिया ने समिट का आयोजन भी किया था। तो ब्राजील के रियो डी जेनेरियो में वहाँ पर ये जी ट्वेंटी विदेश मंत्रियों की मीटिंग हुई है 21 और 22 फरवरी को। और इस बैठक में ब्राजील के विदेश मंत्री ने यूनाइटेड नेशंस और अन्य बहुपक्षीय जो तमाम संस्थान है उसमें सुधार करने का आह्वान भी किया। जी ट्वेंटी के बारे में भी जान ले। जी ट्वेंटी अभी तो समिट ब्राज़ील में होने वाली है, मुख्य तौर पर समिट, और विदेश मंत्रियों की मीटिंग अभी हुई है हाल ही में चौबीस में। दो हज़ार पच्चीस में ये दक्षिण अफ्रीका को अध्यक्षता मिल रही है, 2026 में यूएसए यानी अमेरिका को अध्यक्षता मिल रही है। तो जी ट्वेंटी में टोटल 21 देश हैं, ठीक है। पहले टोटल 21 मेंबर कहिए, उसमें 19 देश हैं, एक यूरोपीय संघ है, यूनियन है, और एक और है अफ्रीकी यूनियन। तो टोटल 21 मेंबर है। इसको ग्रुप ऑफ 20 भी कहा जाता है। और ये वित्तीय संकट को देखते हुए 1999, 1999 में इसका गठन किया गया था। वित्तीय संकट ने दरअसल उस दौरान पूर्वी एशिया और दक्षिण पूर्व एशिया को काफ़ी प्रभावित किया था। जी ट्वेंटी का उद्देश्य मध्यम आय वाले देशों को शामिल करके वैश्विक वित्तीय स्थिरता को सुनिश्चित करना है। शुरुआत में ये केवल विदेश मंत्रियों की ही एक समूह हुआ करता था, विदेश मंत्री इसमें पार्टिसिपेट करते थे। बाद में जी ट्वेंटी का महत्व बढ़ा जब दुनिया में आर्थिक तौर पर तो स्टेबिलिटी की कोशिश जब शुरू हुई उसके बाद, ठीक है, लगा कि दुनिया में आर्थिक मंदी को रोकने में ये संगठन बहुत काम कर सकता है, तो इस वजह से तो शुरुआत में 20 सदस्य थे, अब इसके 21 सदस्य हो गए। अफ्रीकी संघ लेटेस्ट मेंबर है इसका, ठीक है। और हो सकता है आगे आने वाले वक्त में इसको जी ट्वेंटी वन के नाम से भी जाना जाए, ठीक है। तो कौन कौन से देश हैं इसमें एक बार देख लीजिए आप। Bharat, Argentina, Germany, Indonesia, Italy, Japan, Korea गणराज्य, मैक्सिको, रूस, सऊदी अरब, दक्षिण अफ्रीका, तुर्की, ऑस्ट्रेलिया, ब्राज़ील, कनाडा, चीन, फ्रांस, यूनाइटेड किंगडम, यूएसए, यूरोपियन यूनियन और अफ्रीकी यूनियन जो है ना वो इसका मेंबर है।
आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन, जी ट्वेंटी की मंत्री स्तरीय बैठक जो फरवरी में हुई है उसमें भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया है, कौन गए थे वहां पर? आंसर का इसका वी मुरलीधरन, ये विदेश राज्य मंत्री हैं। ब्राजील में जो ये मीटिंग हुई है उसमें विदेश मंत्री एस जयशंकर नहीं जा सके क्योंकि उनका जो अपॉइंटमेंट था, मतलब डेट था, कहीं और का प्लान बना हुआ था, तो इस वजह से विदेश राज्य मंत्री इनको भेजा गया विदेश मंत्रियों की मीटिंग में। वी मुरलीधरन ने पार्टिसिपेट किया इसमें। अगला क्वेश्चन, फली एस नरीमन, उनका निधन हो गया 21 फरवरी 2024 को, तो वो इनमें से क्या थे, क्यों पॉपुलर थे? आंसर कानूनविद या कहें न्यायविद। ओके, न्यूज़ देख रहे हैं आप, काफ़ी फेमस कानूनविद थे और निधन हो गया है दस, निधन हो गया है 21 फरवरी को, ठीक है। जन्म हुआ था इनका 10 जनवरी उन्नीस सौ उनतीस को, अभी निधन हुआ हाल ही में, 95 ईयर के थे। एक वकील के रूप में उनका करियर 75 ईयर से अधिक का था। पिछली आधी शताब्दी उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के सीनियर वकील के तौर पर बिताई थी और इस दौरान बहुत सारे ऐतिहासिक मामलों में कानूनी और कानूनी पेशे के तौर पर उन्होंने अपनी छाप छोड़ी थी, ठीक है। नाइनटीन सेवेंटी टू में उनको भारत का एडिशनल सॉलिसिटर जनरल नियुक्त किया गया था। उन्नीस सौ इक्यानवे में पद्म भूषण अवार्ड से भी सम्मानित किया जा चुका है। उन्नीस सौ इक्यानवे में, नाइनटीन नाइन्टी वन में, टू थाउजेंड सेवन में पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया था। नाइनटीन नाइन्टी वन से लेकर टू थाउजेंड टेन तक वो बार एसोसिएशन ऑफ इंडिया के वो अध्यक्ष भी रहे। राज्यसभा के पूर्व सदस्य भी मनोनीत रह चुके हैं वो। और उनकी एक बुक भी है, मेमोयर है, यानी आत्मकथा है, बिफोर मेमोरी फेड्स वो, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन, शानदार आवाज़ के लिए मशहूर अमीन सयानी का निधन हो गया 20 फरवरी 2024 को, तो किस वजह से प्रसिद्ध थे, किस वजह से? आंसर होगा रेडियो पर कार्यक्रम था उनका बिनाका गीतमाला, उसकी वजह से वो काफ़ी पॉपुलर हुए और उसके बाद तो अलग-अलग जगहों पे भी उन्होंने बहुत सारी आवाज़ें दी थी। तो 20 फरवरी को उनका निधन हो गया हॉस्पिटल में, हार्ट अटैक आया था दरअसल, उस वजह से हॉस्पिटल भर्ती में भर्ती करवाया गया था। 91 ईयर के थे और अपनी आवाज़ में वो कहते थे, नमस्ते बहनों और भाइयों, मैं आपका दोस्त अमीन सयानी बोल रहा हूँ, ठीक है। और हाल फिलहाल कुछ साल पहले एक सॉन्ग भी था, उसमें भी इन्होंने आवाज़ दी थी, नमस्ते भाइयों और बहनों, और उसके बाद फिर सॉन्ग शुरू हो रहा था, ठीक है। तो इस आवाज़ से उन्होंने 1952 से लेकर 1988 तक रेडियो में उन्होंने आवाज़ दी थी और हर बुधवार को प्रसारित होता था और उसके बाद तो काफ़ी पॉपुलर है लगातार।
बिनाका संगीत माला कार्यक्रम को लेकर। उसके बाद अलग अलग जगहों पर भी उन्होंने आवाज़ दी थी, लेकिन इनका जो वो काम था वो वो छाप था, उनका छाप बन गया था, ठीक है। फिर 1988 के बाद इन्होंने ऑल इंडिया रेडियो उसके विविध भारती में गए और जहाँ वहाँ पे ही उन्होंने अपनी आवाज़ में लोगों को मंत्रमुग्ध किया था 1994 तक, ठीक है। तो महत्वपूर्ण बात है, 1994 तक उन्होंने रेडियो पर पूरा काम किया था, फिर अलग अलग जगहों पर अपनी आवाज़ें दी थी। तो महत्वपूर्ण व्यक्ति थे, नाम काफ़ी था, इसलिए एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से ये भी ध्यान में रखना आपको लिए ज़रूरी है। अगला क्वेश्चन लेते हैं, अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन यानी आईएसए का सदस्य देश कौन बना है? आंसर का माल्टा। माल्टा जो है वो नया मेंबर बना है अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन यानी इंटरनेशनल सोलर अलायंस का, एक सौ उन्नीसवां देश। माल्टा के विदेश मंत्रालय के अस्थायी सचिव क्रिस्टोफर कटजार ने 20 फरवरी को आईएसए के फ्रेमवर्क पर सिग्नेचर कर दिया है। माल्टा जो है वो यूरोपीय एक देश है। तो अब आईएसए यानी इंटरनेशनल सोलर अलायंस के बारे में भी चर्चा कर लें। ये सौर गठबंधन पर अंतर सरकारी संगठन है और इसका मुख्य रूप से जो उद्देश्य है वो कर्क रेखा या और मकर रेखा के बीच जो तमाम देश हैं तो उसमें काम करना मुख्य तौर पे और सोलर एनर्जी को बढ़ावा देना। इसकी स्थापना की गई थी 30 नवंबर 2015 को, मुख्यालय गुरुग्राम हरियाणा में है। ओके, उद्देश्य ये कि स्वच्छ ऊर्जा वो सुविधाजनक रूप से बने। ओके, माल्टा की बात कर लें जो नया मेंबर बना है, एक बार माल्टा चलते हैं। ये रहा अपना प्यारा भारत। माल्टा यूरोपीय देश है, लेकिन वो है मेडिटेरियन सी में, द्वीपीय देश है। तो ये मेडिटेरियन सी है और वहीं पर ये देख रहे हैं आप, ये द्वीपीय देश है और बहुत छोटा सा देश है ये माल्टा। इसकी राजधानी है वलेत्ता। क्या है राजधानी? वलेत्ता। मुद्रा यूरो है और यहाँ के प्राइम मिनिस्टर हैं रॉबर्ट अबेला। माल्टा के राष्ट्रपति हैं जॉर्ज विलियम वेला कोम। ठीक है, तो ये द्वीपीय देश है, यहाँ पर है, बहुत ही छोटा सा देश है ये, मेडिटेरियन सी में पड़ता है ये। क्लियर होगी बात? चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन, विश्व स्काउट दिवस कब मनाया जाता है? आंसर होगा 22 फरवरी को। स्काउट मूवमेंट की स्थापना जो है ना वो लॉर्ड रॉबर्ट बेडन पॉवेल ने की थी, तो उनके जन्मदिन पर 22 फरवरी को हर साल विश्व स्काउट दिवस मनाया जाता है। ओके, सबसे पहले ये यूनाइटेड किंगडम में शुरू हुआ था स्काउट मूवमेंट 1907 में। तो ये था इंपॉर्टेंट current affairs. अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लें और बेल आइकन दबाएंगे तो नोटिफिकेशन आपको वक्त पे मिल सकेगा, बेल आइकन दबाएंगे तो। और मिलते हैं कल फिर ताज़ा तरीन कंटेंट के साथ। बाय।